हेलो लर्नर्स, आप सभी को प्यार भरा नमस्कार। GYANSTHALI classes के यूट्यूब सेशन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी है, अगर आप टारगेट करते हैं टीजीटी या पीजीटी एग्जामिनेशन या फिर आप सपना रखते हैं असिस्टेंट प्रोफेसर बनने का उत्तर प्रदेश में, तो देखिए यूपी गवर्नमेंट की तरफ से शिक्षा चयन आयोग का गठन हुआ था और शिक्षा चयन आयोग को इनका अध्यक्ष मिल चुका है। तो अभी जो है जस्ट न्यूज़ आया है कि शिक्षा चयन आयोग के अध्यक्ष के रूप में श्रीमती कीर्ति पांडे को सिलेक्ट किया गया है और यही जो है अभी अध्यक्ष रहेंगे। और ये मैम जो है देख सकते हैं आप यहाँ पे बैकग्राउंड में कि ये मैम है कीर्ति पांडे, और इन्हीं को चुना गया है शिक्षा चयन आयोग का अध्यक्ष। और जब अध्यक्ष मिल गया है तो आगे की भी प्रक्रिया अब बढ़ेगी। और बहुत दिनों से लंबित जो प्रक्रिया थी, 2022 में ही फॉर्म फिलअप करवा दिए गए थे, जिसमें कि असिस्टेंट प्रोफेसर के भी फॉर्म्स शामिल थे और साथ ही साथ आपके टीजीटी और पीजीटी के भी पोस्ट थे। तो चार हज़ार एक सौ तिरसठ पोस्ट जो है वो टीजीटी पीजीटी के थे। और इसके साथ अगर हम देखें तो असिस्टेंट प्रोफेसर के लगभग 1000 पोस्ट से, तो इन सभी के ऊपर जो है भर्ती होना था, लेकिन ये भर्ती रुकी हुई थी और ये अब भर्ती जो है होने के पूरे चांसेस हैं, क्योंकि अब जो है आपको इनके अध्यक्ष जो है वो मिल गए हैं। तो देखिए अपॉइंटमेंट हुआ है किसका, प्रोफेसर कीर्ति पांडे, इनको अपॉइंट किया गया है चेयरपर्सन ग्रुप में। यूपी एजुकेशन सर्विस कमीशन जो है, जो शिक्षा चयन आयोग है, इनके चेयरपर्सन के रूप में। स्टैब्लिश कब हुआ था ये आयोग, तो 23 अगस्त 2023 को ये स्टैब्लिश किया गया था। 12 मेंबर की ये पूरी कमेटी थी और सभी 12 मेंबर को चुन लिया गया था। लेकिन जो एमपी अग्रवाल हैं, इनको इसके एक्टिंग चेयरपर्सन के रूप में सेलेक्ट किया गया था। एक्टिंग चेयरपर्सन का मतलब ये होता है कि जब तक चेयरपर्सन नहीं मिलता है या उनका सिलेक्शन नहीं होता है तब तक जो है ये एक चेयरपर्सन के तौर पे काम कर रहे थे। लेकिन अब जो है प्रोफेसर कीर्ति पांडे ने उनको रिप्लेस किया है। और देखिए क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है इस कमीशन का, तो ये टीचर अपॉइंटमेंट देखेंगे जो बेसिक में होगा, फिर सेकेंडरी टीचर और हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस जो उत्तर प्रदेश में होता है, इन सभी के ऊपर जो है इनकी पूरी नज़र है और ये जो है सभी रिक्रूटमेंट्स इन्हीं के अंडर में होंगे। जो उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सर्विस सिलेक्शन बोर्ड है और Uttar Pradesh upper education service commission है, इन दोनों को ही मर्ज करके इस नए commission Uttar Pradesh education service commission है इसके रूप में अब देखा जा रहा है, जो शिक्षा चयन आयोग है इसके रूप में देखा जा रहा है। और इसके साथ साथ दूसरे भी टीचर रिक्रूटमेंट्स जो भी होंगे, जैसे पीआरटी यानी प्राइमरी टीचर जो हो गया, फिर आपके जो है टीजीटी और पीजीटी के जो टीचर हैं इनके भी सिलेक्शन इन्हीं के अंडर में होगा। हम देख लेते हैं तो जो भी टीचर रिक्रूटमेंट यूपी में होगा वो होगा यूपी एजुकेशन कमीशन के अंडर में। सबसे पहले तो प्रायोरिटी किस चीज़ पे है, जो 1017 असिस्टेंट प्रोफेसर के पोस्ट थे इनके फॉर्म फिलअप करा दिए थे, तो इनके जो है जो एग्जामिनेशन है इसके ऊपर, और इसके साथ साथ जो चार हज़ार एक सौ तिरसठ टीजीटी और पीजीटी के पोस्ट हैं इनके ऊपर। और इन दोनों ही प्रक्रिया को पूरा करने के बाद, इनके रिजल्ट देने के बाद जो अगली प्रक्रिया है वो ये होने वाली है कि लगभग 700 से 800 वैकेंसीज जो है आपके असिस्टेंट प्रोफेसर की आनी है, है ना।
तो ये जो वैकेंसी है वो, और इसके अलावा पच्चीस हज़ार के आसपास जो है ये नए पद टीजीटी और पीजीटी में जोड़ने हैं और इनका जो है इसके बाद होगा। यानी कि सबसे पहले तो ये जो पहले वाली जो 2022 वाली वैकेंसी है इसको फिलअप किया जाएगा और इसको फिलअप करने के बाद जो आपकी ये पच्चीस हज़ार प्लस टीजीटी पीजीटी के पोस्ट हैं और 700-800 जो है लगभग असिस्टेंट प्रोफेसर के पोस्ट हैं, इनको फिलअप किया जाएगा। तो एक बहुत ही अच्छा न्यूज़ है, आप सभी जो है पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए। हमारे भी चैनल पे सीटेट के बैचेस चालू हो गए हैं, तो जल्दी से जल्दी जो है आप ज्वाइन कर लीजिए, ताकि आप अगर सीटेट क्लियर किए रहेंगे तभी तो आप सुपर टेट में भी एलिजिबल रहेंगे, आपको यूपी टेट देने की जरूरत नहीं है उसके बाद, है ना। तो ये बहुत ही अच्छी खबर है और बहुत ही अच्छा न्यूज़ है अगर आप जो है बनना चाहते हैं उत्तर प्रदेश में टीजीटी पीजीटी Teacher या फिर असिस्टेंट प्रोफेसर। तो इस वीडियो में यहीं तक, मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में। टिल then आप अपना और अपनों का ख्याल रखिए। नमस्कार।